तो सुकमा जिले के अंदरूनी बूथों पर तैनात मतदान दल मतदान प्रक्रिया पूरी होने के बाद बेस पर लौटने लगे। वापसी के दौरान सुकमा एसपी किरण चौहान ने मतदान दल का फूल मालाओं से स्वागत किया। ये पल वाकई देखने लायक था। मतदान कर्मियों के चेहरे खिले हुए थे क्योंकि उन्होंने एक प्रकार से एक जंग जीत ली थी। सबसे बड़ा कारण ये है कि सुकमा क्षेत्र को नक्सलगढ़ माना जाता है और ये अति संवेदनशील क्षेत्र के अंतर्गत भी आता है। बीते दिनों इस क्षेत्र में भी कई नक्सली वारदातें हुई हैं और इस बीच मतदान प्रक्रिया को सफलतापूर्वक निपटाने में मतदान कर्मियों का बड़ा ही अहम रोल था। एसपी सहित अन्य अधिकारियों ने लौट रहे सभी मतदान कर्मियों का स्वागत कर उनका हौसला अफजाई किया। गौरतलब है कि लोकसभा निर्वाचन 2024 के प्रथम चरण अंतर्गत बस्तर में केवल एक घटना को छोड़ शांतिपूर्ण मतदान हुआ। बस्तर निर्वाचन क्षेत्र के लिए चुनाव आयोग द्वारा साठ हजार से अधिक जवानों को तैनात किया गया था। बस्तर में हुए मतदान में कुल प्रतिशत चौसठ प्रतिशत से अधिक रहा, जो काफी सराहनीय माना जा रहा है।